कि हालो कुछों कैसे हैं आप सो आई ओप यॉर डूइंग वेल हम लोग इलेक्ट्र स्टेटिक्स का इलेक्ट्री फिल्ड चेटर पर थे इलेक्ट्री फिल्ड पहले हमने कोलम्स लाग का यूज करके फोर्ट्स निकाली थे किसी पॉइंट के उपर जब भी पॉइंट है बेसिक क्या है और जूट्व अप्वाट्ट चार्ट अलेक्ट्री फिल्ड हम किस तरीके से कल्कुलेट करते हैं और कल्कुलेट करने के बाद कैसे उसको वेक्टर्ली सोल करते हैं उसके कुछ एक हमने नुमेक्टिल किये थे इजी नुमेरिकल्स आज थोड़ा कंपिटि यह एक सर्क्ल लेए जाए इसकी रेडियस लेए लिए प्रेटल आप कि द्रो चार्डिस कुल सोप्रकेंट एन्गल 90 धियरी एड्य सेंटर ओफ सटर एक यह एक य आउन्ट क्या प्रेड के उपर यह पॉजिटिव चार्ड और maintenant नहीं देगरियर यह हमें इन अbn तैंड इसने पुछा है कि चार्ज Q is symmetrically placed with respect to charges capital Q इसने कहा है कि एक यह positive charge Q है और यह है इसके अलावा है हमारे पास small charge है Q, small Q उसको हमें put करना है symmetrically कहांपर with respect to capital Q and capital Q if the force at any charge placed at center is 0 what is the magnitude of Q मालिया, यह support charge मालिया मैंने क्यों, यह कैसे है symmetrically placed कर जाना है कोशल के आद दुबार बटते है एक मेरे पास circle है उसका फैंतब वो है, radius R है capital Q charge जहां रखा है capital Q charge जहां रखा है वो small Q charge को symmetrically placed करना हमें इसके ओपर इस cycle की circumference पर so that कि जो force लगे लिए इस cycle के उपर वो कैसी होने चाहिए वो force 0 होने चाहिए अब इसने यह हमें given दे लिया अब पुछा का है इसमें main यह पुछा है इसमें कि Q और Q and small Q how they are related सबसे पहले इसने given दे लिए हमें क्या दिया है given दिया है कि इस point O के उपर जो force लग रही है that is equal to 0 अब force 0 लग रही है इसका मुछ लग क्या होगा कि electric field इस point पर तरकितनी होगी हमेशा 0 अब इसको calculate करने के लिए हमें जो given दे दिया इसने electric field T T दिया इसने इसने इस तो 0 अगर मैं इस point capital electric field आगा दो by the charge capital Q, capital Q and small point उसके आप इसको zero put करूआ और वहाँ से रिलेशन निकाल सकता हूँ किस-किस में इस capital Q में और small point इस capital Q को आप देता हूँ A point ये B point ये C point अगर मैं आप देता हूँ electric field at point O due to K point ये हमने देखा था कि point charge के वाज़े से electric field कि नहीं होती है कि ये Q divided by distance अब circumference है और किसकी circle की तो सभी के सभी point कितने distance करूँगे capital R distance तो मैं इसको बोल सकता हूँ और electric field कैसे quantity होती है vector quantity तो ये की electric field की ये इत्रों है सिमिदर बेसे मैं इत्ता हूँ जानकर electric field at point O due to point B B के पर जो charge है ये जी सेल कितना होगा कि ये capital Q और आसकर आसकर कितना है जो radius है circumference पर कोई charge रखा हो गाए उसका distance point O से कितना होता है capital R कितना होगया KQ divided by capital R सेल अब हाँ आता है मारा firm charge at O due to point C ये जी सेल कितना होगी Q by R सेल अब हमें इसका क्या करना है इन तिनों का add करना है admissible link और सेक्टा क्यासी quantity है director quantity है अब इसकी मैं अब डिरेक्शन लेक्शन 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 आएगी यह हमने पीचे अइनों लेक्शन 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 क्या है O , A की सक्का मां इस B की ये वयज़े से कैसे आलेगी अब इस C की वयज़े से कुछ ये मैशे कैसे जायेगी जब देखो इसमें क्या करेंगे अब इन तीन वेक्टर ते पास आगा एक EOC, एक EOB और एक EOA किनों वेक्टर हैं? एक किनों वेक्टर का अडिशिन करना है वेक्टर होंगे तो सबसे पहले मैं क्या करता हूं ये EOB और EOA में इसमें क्या है? एंगल कितुना होगा? EO, EOB में और EO में ये हमें किनों था A, point, B, point और O, point यहां पर है तो इन मैं इस एंगल की बना था? एंगल बाद 90 degree तो इन दा सेम वे ये दोनों कैसे और बढ़ने के बढ़ने के लिए अपोजिट हैंगल तो EOB और EOA इसमें क्यों इसमें क्यों कितना होगा? 90 degree तो मैं यहां से निकाल सकता हूं E, और इसका रिजल्टन को मैं देखा हूं, इसका रिजल्टन को मैं देखा हूं इसके रिजल्टन को मैं लेए अपोज्धा सकता हूं यह हमें पिसले कोश्यक्र केंदर किया है, दो एक्टर्स का स्केयर करो, E O B square plus E O A square plus 2 E O B E O A cos of theta, और theta कितना आगया है, 90, और cos 90 कम दमते हैं, इस नहीं तो 0, तो यह तंप कितनी, 0, और यह तंप रही 0 होने के बाद, यह तंप और E O A square, दोनों पर दों से हैं, K Q Y square, K Q Y square, तो इसको मन क्यालिक से लो, तो सब्टा हम अंदरूट्टू, मृट्टिप्लाइद वाए, E O A, अब यहां पर बैलिन पूट कर दो, अदरूटू, मृट्प्लाइद वाए, E O A कि इस प्रमेटिक रिप कितना है, K Q divided by, capital ask, अब देखे हैं ये एक टर इवन है ये एक्टर फेस्ट है अब को थे बाइस हें तो हमें बता है जब एक आ सब्टैक्शन हो तो सब्सक्राइब बहुंता वे इन दोनों का रिजल्टर में का वारा व वह वह वितणा है ओसे अगे अगे अगें बाइक विल्ग बदाए ओसे बोड़ाइगा विल्ग एक और अगेशा व्लेट विल्ग उर्टिल विपने है और आपसए। तो जिरो थी तो इसका में 0 put करणगा और 0 put करणगा तो यह कितना आए था के के लिए भाए बाइग आपके माइट की आपके में लिक्षा अंगारूप 2 के क्यू जाए पाइग के लिए आपके अपके में पया था मोग देशना अगे इन्गेटिक से इसका मोग कितना दागा small q था तो यहां बेट रहाया, small q इस आए यहां भी small q था यह और यह भी कितना होजाया गए? small q तो आप क्या आपका के कन सवर, r² z r² कन सवर, तो relation के हाँ आपकास, small q equals 2 capital q multiplied by under root 2 है, that is the relation between small q and capital. यह आपके नमेर के गिया, यह net 2012 में एक बार आया ला, आपके बटते हैं, electric field lines के चाहिए, आप अपके बटते हैं, electric field lines को study करते हैं, अभी हमने एक electric field का pigment रोजित में काते हैं, electric field lines क्या है? electric field lines नाम से कि एक लेक्टिक फिल्ड हमने देख आथा टीपास दा space around which the effect of the particular charge can be studied, अब मने पुच्छ पर्टिक फिल्ड हमने कि उसके बात क्या था electric field intensity, intensity क्या था कि उस electric field का magnitude कितना होगा? वो था electrical intensity अब हम पढ़ गहा है Electric Field Lines अब यह Lines क्या होगा? यह Lines क्या होगा है आपने तरीके से इलेक्रिक फिल्ड को represent कैसे करा जाए? उसलिए एक तरीका निगाला कि लाइन के वे से हम उसको represent तरहेंगा कि अपने पहले पेखा, है से स्ट्रू पू तरीक के विमा यह दर आ घांगे कि द्योंके फील इस तरीक है यह दर प्रकेर से हैं? अब अब यह था मैं"! है । हम इसी तरे के से क्या बनाते हो यह आए? क्या इतने अद्यारा heeft जहाँ जहां जहांता है, प्रसीड करने हैं, यह हमें क्या बता रही है कि यहां पर इलेक्टिक फिल प्रसेंट है, अब यह कैसे पता लगें इक इस प्विट पे, कैसे इलेक्टिक फिल दूर जारी है, यह पास्ट की तरफ आरी है, जब भी पोजिटिव चार्ज लेंगे, जहां दखना, जब भी पोजिटिव चार्ज लेकर आता हूं, मतलब क्यूमोड, क्यूमोड इस टेस्ट चार्ज, मतलब यह एक चार्ज है, जिसके एक तुर्स करने के लिए हैं, क्या तेस्ट करने के लिए हैं, इस पॉइंट के उपर, लेक्टिक फिल दूर जाएगा, जाह पर इंक पर इंक 보통 पो तो जहां भी force का direction लगते है positive charge उपर वो direction किसके हो जाएगे electric field अगर मैं यहां पर चार्ज रखते हुआ यहां से कहा जाएगा दूर की तरफ जाएगा तो इसलिए हमें यह नीचे का direction लगा दी सिमिलर बेसे अगर मैं यहां पर चार्ज रखते हुआ positive है यह positive है तो दूर जाएगा है यह direction लगा समझा रहा है तो यह हमाई पास तुदे होगा electric field lines किस direction में अगर मैं रख देता हूँ यहां पर कोई क्यों हो और test charge कासा लेते हैं हम आमेशा positive लेते हैं positive लेंगे तो अगर मैंने इस point के ओपर कोई चार्ज रखा तो च्या रख देगा यह नेगे उसको positive हो अपनी तरफ अट्रफ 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 प्रेक्ट करेगा थे तो इसका मुझ लगी तर पोश लगेगी तो यहां पोश तो यहां पर अगर बटी नोड रखता हूं तो यह गालेक्षिन हो जाएगी सिमिलर्ली यहां पर भी अगर मैं त्यू नोड रखंगा तो अपने तरफ खीचेगा तो यह खीच लाएगा तो अपर प्रजैंट कैसे करेंगे यह तरीके से लाइस हैं जो यह ट्रेक्षिन कर रहे हैं एलेक्षिक फिल्ड यह बने नेक्टिव के लिए बनाया और यहां पर पोजिटिव के लिए यह लास्ट नेंग बनाया था भी इससे पहले तो आपको क्या ध्यां मिरना है हमेशा कि कि पोजिटिव चाल्ज रखती इसका मतलब पोजिटिव से लिखनें और नेटिव के लिए बनाया गार्टियों फिल्टिव यह बनाया था रखते वो खतम देड़ी यह आपको जाननकेर हैं अब आए अगर्ग आपको जाननकें लिए अचिक कुछ पुछ पर्पर्टी से पुछ प्रपार्टीव हैं डिय अगर यह पॉइंट चार्ज है यह पॉजिटिव चार्ज है जितनी ज्यादा लाइंज एक एरिया में होगी, इसका मतलब क्या है, अगर मैंने ऐसे बना दिया, यहाँ ज्यादा लाइंज दिवाई देए और एक और साथ में चार्ज बना रहे हों क्या, इस तरीके से, यहाँ पर कितनी लाइंज ने कल रहे हैं, इसका मतलब इसके चारों और अलेक्टिक फिल क्या होगा, अलेक्टिक फिल इंटेंसिटी क्या होगी, अलेक्टिक फिल इंटेंसिटी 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 जादा होगी, और इसके यहाँ पर उल्टाब होगी, यहाँ है तो यहाँ इतनी होगा, अलेक्टिक फिल इंटेंसिटी कम होगी, तो यहाँ दस है, जादा नमर प्लाइस है, तो इ यहीं से वो सब्सक्राइब को स्ट जड़िक करते हैं इसको बोल सकते हैं density के तो अब यह इस positive काश है जड़ा मैं इतना distance देता हम यहाँ पर ये इसके देख्टे हैं तो इस रिजर में पास पास में अगर पास पास है होने के वेण प्रेशिक से क्या बखाए ज्यादा अजिजय को इस रिजर के अधना एक होगी वेप्र हैं तो इस पोजिटिव से इतने दूर इदर इतने हैं इतने हैं यहां पर हार डारेक्शन में दोर चलाया तो यहां पर इेक्टिय समय कितने हुई यहां पर माग जाने मुया कितनी है यह हमाग दिरम कर पर दिखाई दें रहिए यहांपर स्पैसिंग substantial है तो इसका मतलब क्या होगा कि electric field is less than even यह भाद यह हम को जरान रखने है यह तो हमने बता दिया यह जो हमने concept शल्गी कि आपके electric field line जिस भी space में ज्यादा दिखाई देरी रही है जिसका मतलब electric field density पर क्या है ज्यादा अगर महाँ पर कम एलेक्ट्टिकla नांटे कल गई है, इसका मतलब क्या है, मा यह कहा है, इसका मतलब क्या है श्पयरPro जार बढ़ता जाएगा तो इलेक्टिक फिल के अपना से जाएगा, इलेक्टिक फिल इंटेशिट के कूं पूला था? अब इस बहुत बहुत इंपोर्टेंट प्रोपरिटी में आपको देखाँ यह इसी के पेस्ट में मैं छोटा सा एक्जाम्टों देगर के आपको बसाथा हूं इसी प्रोपरिटी में अगर हमारा आज यह कुशन आगे यह पर दिस्टल्ड दे दिया और यह पर दिस्टल्ड दे रिया दौ दो 23 इस आड़ रेडेंस के सरग्मफ्र आट इस तो आर मेंड रिशिक इस की इस्टाइम हिना कि लिए तो ह्या फ़्लेग्रश्ट टो होगा आजा ईंग कि लैस्टन को और चैनल ऌब homo या क्या करेंगे कुछ भी option लगा दो उस भी यह माझ जिता हूंना है even equals to 2 equal हम क्या कह सकते हैं इसमें क्योंकि distance बढ़ता जा रहा है अब distance बढ़ता जा रहा है इसका मतलब पहले तो एक point से कि यहां से यहां तर का distance जाता है अब distance बढ़ता है तो इसका मतलब electric field क्या होगी कम होगी तो यह option हो जाए यह तो extrude हो गया अब distance बढ़ाबर होगा तस ताइम पे उस ताइम पे तो electrical ripple होगी अधरवाइस क्या हो जाएगी यह लेक्स्ट्रूड करनेगे और यह तो क्या होगी तो यह तो यह तो इस तरह के से नहीं काल सकते हैं और दूसरा हम spacing देख सकते हैं यह जो spacing है अगर spacing electrical line न जाद है इसका मतलब intensity कम है अब इस point पर देखता हूं यहाँ पर कितनी spacing कम है यहां से यहां तकी तो spacing अगर कम है मतलब पासपास है electric bill नाइं, जिसका मतलब electric bill ज्यादा होगी और जितना spacing ज्यादा होगा electric bill क्या उनेगा, कम है Second Ky craft Second Krycial Electric kind line ये हम mathematics सें निकाह सकते हैं, Just sample formula मतलब है E equals to K Q divided आप सुगे अब इसमें K कर चाह必 remained Electric field is back-lay proportional to Q इसका मतलब अगर Q-Charge इतना जादा होगा, इलेक्टिक प्यूल इतना जादा होगी, पैंक दिए पॉशन है, यहां से देख सकते हैं, यह हम यह तो मैथमेटिक लिए लेगी है, यह दूसरे तरीके हैं समझ सकते हैं, एक तो मैं 2Q-Charge लेता हूँ, वहाँ पर Q-Node को, Q-Node क्या था टेस् दूबनी फोर्स से रिपेल जाँगा, इसका मतलब अलेक्टिक फिर्ल क्तिघे हैं, डेपल हो जाएगी, इसका मतलब क्या होगी, क्यों वहतर जादा होगा, ऐलेक्टिक प्यूल क्या हो जाएगी, जाड़ा हो Miss-PriAll इक्टिक फिर्मेटिक प्zew जाँदा domestic Republic, इक अब देफ चार्ट चार्ट और सिमिलरली मैं यहां को क्या लिए नहीं हुआ है अब मुझे पता है कि एलेक्ट्रिक फ्यल्ड क्यों है कि वज़े से चार एलेक्ट्रिक लाइंस निकल देगी है यह मुझे गिवन देगा और इसके लिए द्राग करने के लिए हो गया है तो मुझे यह ध् अब देगा जाएगी इससे डबल और में दूगाई बाए तो यह अपको पिछले जो आपास पिसला पन्सक्तम नहीं किया था उसको भी यहां पर अब लाए करके देख सकते हैं कि वह प्रेक्ट था या नहीं था चार एक इसका मुझे इसका मुझे इसका मुझे इसका सब्सक्राइब के परविस ही में काम हो गई तो इलेक्ट्र किया हो फिसले के तरह पगते हैं। टीजिंग प्रोपर्ट्टी क्या होगी। व JUSTIN यह कि उनिफॉम खने को पुर्पक dlaूट परैंगे क्या करें कि दू fundamental करेंगे। रेते और उनिफॉम इव्हित कर सब्सक्राणे करें इस तरीका से आज़ाए जब भी यह जो electric field vector है इसकी length यह को reason नहीं कहता है reason इसके हंदर electric field हो दिया है इसका मतलब जब भी यह vectors क्या होगे same length पे होगे इसका मतलब इसका मेगड़ूट से वह आपको direction में दिखाए दे रही है और दूसरा जो इसकी spacing है वो भी आगर equal होगी तो उसको किसका example लेकर चलेंगे these are the example of uniform electric field uniform हाप लग समझते हैं कि हर space में हर distance पर जितना horizon गिवन है जितना system गिवन है उस system के नदर क्या होना चाहिए constant होना चाहिए अब magnitude क्योंकि length same है तो magnitude same हो जाएगा अब direction same है इसका मतलब vector same है और spacing same है तो हमें बता है कि जब spacing same है तो electric field हुई पराबर होगी और कम जादा होता तो हम क्या कहा सकते है कि वह क्या हो जाएगा कि कम जादा electric field भी होगी उससे पर इस तो लिपार एक पर gate में नुबर करा आए हमने आपकर simple numericalize तरीके से पिल दिया यह इस तरीके से यहां से line बना के reason दे दिया यहां पर electric field को even नाम दे दिया यहां पर electric field को a2 नाम दे दिया यह और distance बना के पिल यहां इस reason में इतरी नाम दे दिया और पूशे जाके तिसके अंदर electric field की even means greater than e2 or greater than e3 second हमें option दे दिया even less than e2 less than e3 यहां पर e1 equals to e2 equals to e3 तीन option दे दिया यहां पर cannot be cannot be solved या cannot be find a solution the relation तो इसमें क्या भाया है क्योंकि यहां देखते हैं electric field के बीच का distance कितना है कम है अब electric field की spacing जितनी कम होगी तो हम क्या नाम सकते है electric field यह ज्यादा होगी के बिलिश कंसर्ट के परेंस वो कर लेंगे तो even दिख्या हो जादा यहां distance इससे थोड़ा काना है सब्सक्राइब कम है यहां इत्री के केस में और भी ज्यादा distance है तो option 1 क्या है तो इसी जिन में पूचा रहे है एक तरीके से electric field representation हो रहा है नारकास मुस्ट भी मिलेगी नहीं को अगर electric field ऐसे रिप्रजेंट करके arrows के फॉम में यह आ रहा है अब यह क्या है यहां arrow के लिए ज्यादा थी यहां कुछ कम होँए यहां उससे कम होँए यहां उससे कम यहां उससे कम होँए क्योंकि action तो same है और length होता है यह length of vector जिफना ज्यादा होगा एकमेंस पर ज्यादा magnitude होगा यहां पर magnitude क्या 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 होता चले जाए यह किस तरहांपल हो गया decaying electric field मतलब non uniform कह सकते हम यहां पर इससे हैं और दूसरा जो electric field होगी electric field will make close to originating from from positive charge to negative अदलब positive charge ने में परके कहां पर चाहिए अतम होगी negative charge इसको बलागर के रहूं को अगर यह positive charge है यहां यहां नरीकर जाए अब electric field कैसे में करते हैं यहां से यहां तक यहां से यहां तक similarly यहां से ऐसे जाएगी यहां से यहां इस जाएगी इस तरीकर से बना सकते हैं यहीं यहीं कंसेट को लाए गाए अचाहिए और एक most important है से जैसी हबाद अट्रिवलियर में इस स्थिख्रण मेर्चल यह था जैस देंटना इसलिए इस जाएगी यह भोते हैं कि नो गजिए प्रेड लाइंस इंटरसेट इसमें टेंजेंट पर बार बता आजता हूं टेंजेंट लाइंस आपको वने टेंट में पढ़ी होगी टेंजेंट लाइंस को विंदी में बहुत देखें हैं कि अगर मैं यह सर्कल लेता हूं इस सर्कल के बार यह पर यह पर अगने प्राफ रपना है इसका मतलब जश्च पॉइंट को वो वो क्या करें तथ पर बार यह सकते हैं तेनिक लाइन है अभी इसका दर सब जाना है झाल पिस अफ टेंट क्या हुआ है हम इसमें जहां हमारे पास है no electric lines intersect each other दो lines हैं वो आपस में तोब भी intersect ने हैं हम इसका उख़ा लेकर के चलते हैं मान लिया yes they are intersecting सबसे बेसिक प्रकलिशन जो हमने पॉजिटिव चार्ज किया वाज़ से पॉजिटिव फिर लाइंग डाट रहें उसमें गादा अगर मैं यह यह इन्टर्सेक्ट कर गी हमने माल लिया अगर मैं यहां पर क्यों और चार्ज करना है कि यूनो चार्ज कर दूँए, इस पॉइंट के अपदर में फोर्स के रारेशन इसे लिए कापता हूं, तो इस उपर टेंगेंट खीषता हूं, तो यहां से टेंगेंट के चुनगा हो तो यह होगा, और फोर्स जो है हमेशा इस पॉइंट के वज़े से, इलेक्टिक फिल के यह ऐसे यहां से तर्फ जाएगा यह तर्फ जाएगा यह तर्फ जाएगा इसका मतलब क्या होगा at the same time a particle cannot go to two places hence the electric will cannot intersect each other we can't have time to go to the next concept so you don't remember me that you can write तो थे सोब आना इसमें कि आपको प्रोप्रिटीज लिखते जा हुए यह कि पूर्टिंग में समझता जाना आप क्या आया इसमें कि इलेक्ट्रिक फ्रीयल्ड लाइन कि विल र्प्रोच टू इन्फिनिटी कि इसका अगर में पाल्ग छो तब जाते है इसकी राएं कहा तक जो यहीं हो भी यहां भी हो भीयां आपना फिक इसनना पते हैं इत्तं सत पर चल्य पतरा हो यहां से देख सकते हैं, E equals to KQ divided by R सकते हैं आपको अगर infinite करेंगे हैं, तब जाकर के 0 हुई, आप infinite distance का क्या मतलब है, वो 0 को जिस्ट अप्रोफ करेंगी R distance, infinite हम बोल जते हैं, लेकिन infinite का मतलब क्या है, कि infinite एक comparative term है अब मैं distance लेता हम, suppose, 1 centimeter, ठीक है, 1 centimeter के comparison में, 1 kilometer will act as a infinite distance यह आप ध्याम रखके जादा, infinite हम बोल है, कि बिल्कुल दूर जाएंगे, तब भी electric field की बिल्कुल 0 value नहीं होगी, क्या भी कुछ नहीं कुछ value होगी तो यह concept ध्याम रहता, अगर 1 centimeter है, ऐसे comparison में, 1 kilometer के accept करेगा, infinite के जाएंगे करेगा अगर मैं 1 kilometer distance लेता हम, इसके comparison में, क्या देनो है, अगर मैं sun का distance लेता हम, अगर से, that will act as a infinite distance तो infinity एक comparative term, relative term यह चीजा आप ध्यान लखेंगे के, electric field line will approach to infinity, मिलकुछ 0 कभी नहीं होगी एक, एक तो इसकी improvement हो रहती है, उसके पाद आपको numerical देखता है, तो आपको अच्छे समझना जाएगा electric field line, जैसे, अगर यह surface आया, suppose में पास, यह कोई metal surface के, अगर इस metal surface के electric field हमेशा कैसे होगी, पर्पेंगे, अगर होगी तो, if electric field will be there, then it will be perpendicular, ऐसा नहीं सकता है, किसी आगी नहीं को निकला है, या कारिलर निकला है, अगर होगी, इस possible, if possible, तो perpendicular, otherwise, no, यह कुछ एक बाता आपको जान रखनी है, इन सबी बातों को करके, आप electric field field नमेसेट इसली कर सकता है, अब मैं एक वोग नमेसेट आप और कराता हूँ, उसके बाद आपको concept अच्छे समझ में आ जाएगा कि आपको electric field line का concept कैसे लगाना, यह लेकिन नमेरिकल, फॉस्ट नमेरिकल हम उसके लिए करते हैं इसमें, यह नेट में एक आया होगा, नमेरिकल है, इसमें क्या करें हैं, जेखो हमें क्या कुछ हो कह रहा है, यह हमें diagram देती है, अब diagram के बात इसमें पुछ हो हमें से, हमसे relation between, between q1 and q1, q1 क्या है, यहाँ यह नेग्टिव आएगा, positive charge है, यहाँ negative charge है, अब यह positive है, यह negative है, इसमें इसमें हमसे relation पूछ लिया, अब relation पूछ लेगा तो function में क्या क्या देखने हैं, अभी देखने हमें, q1 हमें hectic field देखा था मने, क्या hectic field, lines जो थी, वो किसके proportional की, charge, यहाँ पर कितने electric field line इकल लि इसमें की देखने है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, इसका मनलब, electric field, जो Q1 होगा, directly proportional तो यहाँ पर 6 lines थी, तो 6 ते proportional हो गया, similarly, यह Q1 था, अब Q2 में कितने lines लिए है, 4 plus 4, 8, यहाँ देखने हैं, अब उसरे पुछा है, relation, relation निकला है, पुछा है, तो Q1 divided by, Q2 will give us 6 divided by 1, तो यह तो ratio करना गया है, 2, 3, 6, and 2, 4, 1, इसका मनलब, 3 by 4 option, अंसर आगा है, अगर option में, महां देते हैं, 3 by 4 भी present है, और minus 3 by 4 भी present है, third, 4 by 3 present है, fifth, fourth, minus 4 by 3 present है, अब जब भी option वाले question आ रहा है, तो सब सब पहले strategy रखो, exclude कर देगी, क्योंब भाई तो मैंने निकला लिए, 3 by 4, इसका म मुझे 2 जगे 3 by 4 भी दिखाई जाए, अब आप में वो देखा था कि हमीशा positive charge से negative charge इसमें इलेक्टिक विए कहा जाए है, अगरी negative ना भी देखा सबोर्स, अब इसमें तो जीवन था, तो हम minus दगाए इसमें, अगरी की charge नहीं दिया, इसमें क्योंब भी आए, इसमें क्य होगा, तभी इसके अंदर लेक्टिक विखा रही, तो इसका मुदलब एक जाफ positive है, एक negative, तो इसका मुदलब भी आ रहेगा, यहां पर हमेशा negative sign आएगा, तो this will be our correct है, second question और देखते हैं, तो बुच्छा, और second नमरे के लिए तब बढ़ते हैं, electric free lines के basis पर, हाँ यही थी एक चोटा सा concept और एक जोगने properties पड़ी थी, उनमें एक concept चोटा था, वह हम यहां से पवाग कर रहे हैं, वो कहा है कि यह conductor दिया हमें, spherical, इस spherical conductor के अंदर इसे चार lines represent करी है, represented first, second, third हो इनमे अब जब भी conductor का नाम लेते, जब भी conductor आए, तो conductor का अब जहां लगना, एक conductor के प्रोपरटी होती है, conductor के अंदर जब भी charge होगा, वो हमेशा उसके surface के उपर आजाएगा उसका, जो total charge होगा, उसके अंदर कुछ नहीं रहेगा, तो बस यह property जहां लगने, तो surface के अंदर charge आ जब आएगा, तो इसके अंदर के होगा, हमेशा electric field conductor के अंदर बिल्कुल 0 होगी, यह अब बिल्कुल अच्छा तरीके से नाम लगना, the electric field inside the conductor is always 0, अब electric field inside the conductor हमेशा 0 रहेगा, अब electric field 0 है, इसका मुतलब electric field lines क्या थी, just as representation थी, electric field lines हमने क्या किया था, just electric field को represent करना एक तरीका निकाला, अब जब electric field नहीं है, तो electric field line भी माँपर क्या हमने 0, तो अब क्या है इस concept से, हम इस नमरे के लिको कर सके हैं, first क्योंकि ये conductor है, तो इसके inside नहीं हो सकती, second field भी थार्ड भी थी, तो correct में क्यों से ले हैं, fourth, तो इसका fourth जो option होगा, that is correct, अब हम उत्रे नुमरे के लिए तरफ बढ़ते हैं, ये हमार पास कुछ नुमरेकल्स हैं, ये हमने किये हैं अभी, एक special video में electric field lines के जिसमें numerical नुमरेकल होंगे, लगबख आदा गंदा के वो video बनाँगा, उसके बाद हम next video में अंदर electric field lines को study करें, बढ़ते ने, time based करें, okay.